वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज का मेरा वीडियो है गणेश चतुर्थी 2022 में कब है, जानिए उसकी तिथि व मुहूर्त, क्यों मनाई जाती है गणेश चतुर्थी, गणेश चतुर्थी का व्रत या पूजन विधि, गणेश चतुर्थी से जुड़ी कथाएं और गणेश चतुर्थी से जुड़े तथ्य और गणेश चतुर्थी का महत्व, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। साथ ही साथ फ्रेंड्स, यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन में ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे मैं ऐसी ही वीडियो लाती रहूँगी तो आप तक पहुँच सके। तो गणेश चतुर्थी का मुहूर्त देख लेते हैं। तो गणेश चतुर्थी है 2022 में 31 अगस्त को, जो कि बुधवार को पड़ने वाली है। 31 अगस्त को है जो कि बुधवार को पड़ने वाली है। वैसे बुधवार तो गणेश जी का प्रिय वार है, तो उसी दिन पड़ने वाली है गणेश चतुर्थी। गणेश पूजन के लिए मध्याह्न मुहूर्त है ग्यारह बज के चार मिनट से एक बज के सैंतीस मिनट तक। अवधि है इसकी दो घंटे तैंतीस मिनट तक। समय जब चंद्र दर्शन नहीं करना चाहिए तो है तीन बज के पैंतीस मिनट से आठ बज के अड़तीस मिनट तक तीस अगस्त को। समय जब चंद्र दर्शन करना है, नहीं करना है तो नौ बज के छब्बीस मिनट से नौ बज के दस मिनट तक इकतीस अगस्त को रहेगा। तो अब आइए जानते हैं 2022 में गणेश चतुर्थी कब है, वह गणेश चतुर्थी की तारीख व मुहूर्त। गणेश चतुर्थी भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को मनाया जाता है। मान्यता है कि गणेश जी का जन्म भाद्रपद शुक्ल पक्ष चतुर्थी को माध्यान्ह काल में सोमवार स्वाति नक्षत्र एवं सिंह लग्न में हुआ था, इसीलिए यह चतुर्थी मुख्य गणेश चतुर्थी या विनायक चतुर्थी कहलाती है। यह कलंक चतुर्थी के नाम से भी प्रसिद्ध है। लोक परंपरा अनुसार इसे झंडा चौथ भी कहा जाता है। गणेश चतुर्थी का मुहूर्त इस पर्व में माध्यान्ह के समय मौजूद चतुर्थी ली जाती है। इस दिन रविवार या मंगलवार को हो तो वहाँ महाचतुर्थी हो जाती है। गणेश चतुर्थी का व्रत व पूजन विधि। व्रती को चाहिए कि प्रातः स्नान करने के बाद सोने तांबे मिट्टी की गणेश प्रतिमा ले, एक कोरे कलश में जल भरकर उसके मुंह पर कोरा वस्त्र बांधकर उसके ऊपर गणेश जी को विराजमान करे। गणेश जी को सिंदूर व दूर्वा अर्पित करे या 21 लड्डुओं का भोग लगाए।
इनमें से पांच लड्डू गणेश जी को अर्पित करके शेष लड्डू गरीबों या ब्राह्मणों को बांट दे। सायंकाल के समय गणेश जी का पूजन करना चाहिए। गणेश चतुर्थी की कथा, गणेश चालीसा व आरती करने के बाद अपनी दृष्टि को नीचे रखते हुए चंद्रमा को अर्घ देना चाहिए। इस दिन गणेश जी के सिद्धि विनायक रूप की पूजा व व्रत किया जाता है। विशेष मान्यता है कि इस दिन चंद्रमा का दर्शन नहीं करना चाहिए, वरना कलंक का भागी होना पड़ता है। अगर भूल से चंद्र दर्शन हो जाए तो श्रीमद् भागवत के दसवें स्कंद के संतानवे अध्याय का पाठ करने से चंद्र दर्शन का दोष समाप्त हो जाता है। ध्यान रहे कि तुलसी के पत्ते, तुलसी पत्र गणेश पूजा में इस्तेमाल नहीं हो। तुलसी को छोड़कर बाकी सब पत्र पुष्प गणेश जी को प्रिय है। गणेश पूजन में गणेश जी की एक प्रतिमा करने का विधान है। मतांतर से गणेश जी की तीन परिक्रमा भी की जाती है। यदि तीन नहीं करना है तो एक परिक्रमा तो जरूर ही करना चाहिए। अब गणेश जी से जुड़ी कथाएं। एक बार पार्वती जी स्नान करने के लिए जा रही थी। उन्होंने अपने शरीर के मैल से एक पुतला निर्मित कर उन उसमें प्राण फूंके और गृह रक्षा, घर की रक्षा के लिए उसे द्वारपाल के रूप में नियुक्त किया। ये द्वारपाल गणेश जी थे। गृह में प्रवेश के लिए आने वाले शिव जी को उन्होंने रोका तो शंकर जी ने रुष्ट होकर युद्ध में उनका मस्तक काट दिया। जब पार्वती जी को इसका पता चला तो वह दुख के मारे विलाप करने लगी। उनको प्रसन्न करने के लिए शिव जी ने गज हाथी का सर काट कर गणेश जी के धड़ पर जोड़ दिया। गज का सिर जुड़ने के कारण ही उनका नाम गजानन पड़ा। एक और अन्य कथा के अनुसार विवाह के कुछ दिनों बाद तक गणेश बाद तक संतान न होने के कारण पार्वती जी ने श्री कृष्ण के व्रत से गणेश जी को उत्पन्न किया। शनि ग्रह बालक गणेश को देखने आए और उनकी दृष्टि पड़ने से गणेश जी का सिर कटकर गिर गया। फिर विष्णु जी ने दोबारा उनके हाथी का सिर जोड़ दिया। मान्यता है कि एक बार परशुराम जी शिव पार्वती जी के दर्शन के लिए कैलाश पर्वत गए। उस समय शिव पार्वती निंद्रा में थे और गणेश जी बाहर पहरा दे रहे थे। परशुराम जी ने अपने परशु से उनका एक दांत काट डाला, इसलिए गणेश जी को एक दंत के नाम से भी जाना जाता है। तो फ्रेंड्स, यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट और लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।